दोस्तों ये देखिए जो ये मेरा अनार का पौधा है, देखिए इसमें कितनी अच्छी फ्रूटिंग हो रही है। ये देखिए कितने सारे इसमें फ्रूट लगे हैं और जो है कई, कई जो इसमें है फूल भी नज़र आ रहे होंगे आपको। ये फूल भी आगे जाकर फ्रूट में कन्वर्ट होंगे। अगर आप भी अनार का पौधा लगाना चाहते हैं अपने टेरेस गार्डन या कहीं पर को भी आप अनार का पौधा लगाना चाहते हैं, तो जो इसकी जो फ्रूटिंग लेने की जो तकनीक है, जो तरीका है इसमें इतनी अच्छी फ्रूटिंग लेने का, वो मैं आपको आगे बताऊंगा अपने वीडियो में। तो आप वीडियो को पूरा देखें, स्किप मत करें। और जो मेरे चैनल में नए जुड़े हैं वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि जो आने वाली वीडियो होगी गार्डन से रिलेटेड वो आपके पास नोटिफिकेशन जल्द पहुंच सके। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करता हूं। ये देखिए जो अनार का पौधा है, इसमें जो फ्रूटिंग हो रही है और ये देखिए कहीं कहीं पर को जो है डबल डबल जो है फ्रूट आ रहे हैं। देखिए इसमें इस तरीके से, देखिए ऊपर भी देखिए यहाँ। तो ये जो फ्रूट इसमें आ रखे हैं, इसकी जो तरीका है फ्रूट लेने का, सबसे पहले तो आप जो अनार का पौधा है अगर आप लगा रहे हैं, नर्सरी से लाए हैं आप या कहीं आपने लगाया है, तो उसको जितने बड़े पॉट में हो सकता है उतने बड़े पॉट में लगाइए। पर क्योंकि ये जो मेरा अनार का पौधा है इसको कम, कम से कम हो गए हैं तीन साल। पिछले साल भी मैंने इसमें से अच्छी फ्रूटिंग ली थी और अब इस साल भी इसमें अच्छी फ्रूटिंग आई है। पिछले साल से थोड़ा सा इसमें अच्छी मात्रा में और ज़्यादा फ्रूट आ रखे। अब आगे जाकर अगर इसमें देखिए अगर इसमें और फ्रूट बनते हैं ये फूलों के, तो इसमें अच्छी फ्रूटिंग हो जाएगी। तो इस तरीके से आप अगर अनार का पौधा ला रहे हैं तो उसको कोई जैसे आप, मैंने ड्रम में लगा रखा, आप ग्रो बैग में लगाते हैं या किसी भी चीज़ में लगाते हैं, थर्माकोल का कोई मिलता है आपको बॉक्स, उसमें लगाते हैं। तो सबसे पहले इसको देखिए जितना बड़ा हो सके पॉट, कम से कम चौदह इंच से ऊपर का होगा तब इसमें थोड़ी बहुत फ्रूटिंग ले पाएंगे आप। और अगर आपका बड़ा है तो आप इसमें अच्छी फ्रूटिंग ले सकते हैं। पहले ये मेरा पौधा जो था एक छोटे पॉट में लगा था, गमले में लगाया था। उसके बाद मैंने इसको जो है मैं शिफ्ट कर रखा ड्रम में। ड्रम में शिफ्ट करे हुए इसको कम से कम हो गए हैं दो साल। उसके बाद ये देखिए इसमें जो मैंने इसकी प्रूनिंग वगैरह करी थी उसके बाद का रिजल्ट ये है। तो अगर आप भी अपने पौधे की प्रूनिंग टाइम टाइम पर करेंगे, इसकी कटाई छटाई टाइम से करेंगे, तो इसमें फ्रूटिंग भी अच्छी लेंगे आप और जो फ्लावर हैं वो भी अच्छे खिलेंगे। तो सबसे पहले तो इसको आप अगर किसी पॉट में लगा रखा आपने, उसमें अगर आप खाद दे रहे हैं तो खाद की मात्रा इसमें अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि ये बरसात का समय है। बरसात के समय इसमें फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाती है और फ्लावरिंग और फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाती है। तो इस समय अगर इसको खाद देंगे तो इसमें अच्छी फ्रूटिंग आप ले सकते हैं। तो इसमें जो खाद देनी है आपको, मैंने इसके वीडियो पहले बना रखी है, इसमें कौन सी खाद दी जाती है जब प्रूनिंग करते हैं या जब जब बरसात है उससे पहले, जब इसमें फ्लावर नहीं आते हैं उससे पहले इसमें जो खाद दी जाती है वो मैंने वीडियो बना रखी है, आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते हैं कौन सी खाद दी जाती है इसमें। और अगर इसमें फ्रूटिंग स्टार्ट हो गई है तो उसके बाद भी इसमें खाद देना नहीं रुकना है, क्योंकि ये फ्रूट वाला पौधा है तो इसमें जो है खाद की मात्रा ज़्यादा देनी पड़ती है, क्योंकि अगर हम इसमें खाद की मात्रा कम करेंगे तो इसमें फ्रूटिंग जो होगी वो छो, छोटे खिलेंगे आएंगे, फ्रूट जो फ्रूट आएंगे इसमें, अनार के जो फल बनेंगे वो छोटे बनेंगे। तो अगर आप इसमें खाद अच्छी देंगे तो इसमें जो फल बनेंगे वो अच्छे साइज़ के बनेंगे। तो इसमें आप गोबर की खाद डालेंगे तो वो बेस्ट है, क्योंकि गोबर की खाद के अलावा एक ऑर्गेनिक खाद है गोबर की खाद। इसके अलावा अगर आप डालते हैं तो किचन वेस्ट से कंपोस्ट जो बनती है वो भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। तो सबसे पहले तो आप पौधे की जो है टाइम टाइम पर जो है पौधे की गुड़ाई करनी ज़रूरी होती है, पौधे की जो मिट्टी होती है उसकी गुड़ाई करनी ज़रूरी होती है। तो आप आठ दस दिन में कोई भी पौधा लगाते हैं, खास करके मैं अनार की बात बोल रहा हूँ क्योंकि अनार का जो मैं आपके बता रहा हूँ अनार के पौधे के बारे में, तो इसकी गुड़ाई करनी ज़रूरी होती है, चाहे बरसात हो, गर्मी हो, जाड़ा हो, तो इसकी गुड़ाई आप करते रहिए। आठ दस दिन में इसकी गुड़ाई करिए पौधे की। गुड़ाई हल्की करनी है, करीब एक दो इंच इसकी गुड़ाई करनी है हल्की हल्की। और इसमें जो गोबर की खाद आप देते हैं या किचन कंपोस्ट से जो खाद देते हैं, जो बनाकर जो खाद देते हैं वो आप डाल दीजिए। हाँ, दस दिन में इसकी गुड़ाई कर रहे हैं तो कम से कम पंद्रह दिन में तो इसमें खाद दे दीजिए। पंद्रह दिन में खाद देंगे तो पंद्रह दिन के लिए इसके पर्याप्त हो जाएगी। अगर गोबर की खाद आप, जैसे इतना बड़ा मेरा वो है ड्रम है तो इसमें एक किलो करीब गोबर की खाद दूंगा या एक किलो किचन कंपोस्ट से जो बनाई होती है खाद, या आप वर्मी कंपोस्ट मंगाते हैं कहीं से ऑनलाइन या कहीं से ख़रीद के लाते हैं तो वर्मी कंपोस्ट भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। एक चीज़ तो ये होगी, इसकी गुड़ाई करनी ज़रूरी है। और एक ख़ास ध्यान इसका ये रखना है कि ये जो पौधा आपने लगा रखा, ये अगर दिन भर की धूप में रहेगा तो तभी अच्छी फ्रूटिंग ले पाओगे इसमें। और इसमें जो फूल, कई लोग की क्वेरीज होती है कि इसके जो फूल हैं वो गिर जाते हैं। जो इसके फूल गिरते हैं उसका एक मेन कारण यही रहता है कि आपका पौधा जो है धूप में नहीं है। धूप में नहीं होगा तो पौधा तो इसमें फ्रूटिंग आप वैसे ही नहीं ले पाओगे, क्योंकि कोई भी फलदार पौधा हो ये तो उसके लिए धूप ज़रूरी है। तो अनार का पौधे जो है आपके अच्छी ग्रोथ कर रहा है, लेकिन उसमें फ्रूटिंग नहीं हो रही है, और जो फूल आ रहे हैं वो गिर जा रहे हैं। तो इसी का कारण एक यही रहता है कि आपने वो पौधा जो है छाया में रखा है या धूप दे दिखा भी रहे हैं तो एक दो घंटे की धूप आ रही है उसमें, बाकी पूरे दिन की वो छाया में रह रहे हैं। जो इसके फूल गिर जाते हैं और फ्रूट नहीं बनते हैं, उसका दूसरा कारण है एक मेन ये है कि आपके पौधे की जो मिट्टी है वो मिट्टी में जो है पानी रुक जाता है। पानी जिस प्लांट में ज़्यादा पानी होगा तो उसके फूल झड़ जाएंगे। तो अनार में भी वही होता है, अगर आपके पौधे की मिट्टी अगर अच्छी नहीं बनी है, जैसे देखिए मेरे पौधे में जो मिट्टी बनी है, देखिए इसमें हल्का मॉइस्चर है, जबकि यहाँ डेली बारिश हो रही है।
डेली बारिश हो रही है, लेकिन इसमें जो है पानी रुकता नहीं है, क्योंकि इसकी जो मिट्टी बनी है बहुत अच्छी बनी है, बहुत पोरस मिट्टी बनी है, जिसमें जो पानी है ड्रेनेज होल से बाहर आ जाता है। और मैंने इसको रखा भी, देखिए जो ये स्टैंड है, स्टैंड में रख रखा है ये ड्रम को। अगर आपका ज़मीन में है तब भी जो इसमें मॉइस्चर बने रहेगा हर समय। हर समय ज़्यादा मॉइस्चर बने रहने से भी पौधा जो स्ट्रेस में आ जाता है और अपने फूल जो है गिरा देता है। तो इस प्रकार से आप इसको अगर इसकी मिट्टी बना रहे हैं तो अच्छी बनाइए, बहुत पोरस मिट्टी। मिट्टी से रिलेटेड वीडियो भी मैंने जो जिस प्रकार की मिट्टी आपको चाहिए वो भी मैंने अपने वीडियो बना रखे है, आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते हैं। तो आप इसके लिए वेल ड्रेन मिट्टी बनाइए, क्योंकि बरसात का सीज़न है, अगर वेल ड्रेन मिट्टी नहीं होगी तो इसमें जो है पानी रुकेगा और आपके जितने फूल इसमें बन रहे हैं सब झड़ जाएंगे। तो आप इस तरीके से मिट्टी बनाइए। एक कारण तो इसका ये हो गया कि इसको धूप में रखिए, दूसरा कारण हो गया इसमें मिट्टी अच्छी बनाइए, और तीसरा मेन कारण है, तीसरा जो मेन कारण है जो मैंने वो पहले बता दिया था आपको, इसको बड़े पॉट में लगाएंगे तो उससे भी इसमें स्ट्रेस नहीं आएगा, जिससे इसके फूल झड़ेंगे नहीं। और एक जो इसमें पौधों में कई चीज़ें होती हैं, देखिए अगर आपका कोई फल लगा है तो उसमें कीड़ा लग जाए, कीड़ा लगता है तो इसमें क्या होता है, अंदर जो ख़राब हो जाएगा, बाहर से आपको दिखेगा सही, लेकिन कहीं पर को होल करके एक इसमें जो मक्खी बैठती है वो अपना लार्वा छोड़ देती है, जो इसमें अंदर चले जाता है वो फल को ख़राब कर देता है। तो आप इसमें जो है नीम ऑयल का छिड़काव करते कर रहें टाइम टाइम पर, हर आठ दस दिन में नीम ऑयल का छिड़काव करते रहें, जिससे कि आपका पौधा स्वस्थ रहेगा और इसमें जो है फ्रूटिंग आप अच्छी ले पाओगे। दोस्तों ये वीडियो से आप समझ ही गए होंगे कि अनार के पौधे में जो है फ्रूटिंग कैसे ली जाती है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी अनार के पौधे से रिलेटेड जो मैंने आज बनाई है, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आगे शेयर कर दें, क्योंकि कई लोग जो हैं क्वेरीज करते हैं कि उनके अनार के पौधे में अनार कम आते हैं, फूल ज़्यादा आते हैं लेकिन अनार कम आते हैं। तो आप आगे शेयर करेंगे तो उनको भी इससे फ़ायदा मिलेगा।